Goprep channel. कैसे हैं सभी बच्चे? Hello everybody, how are you? फटाफट से आ जाओ, Menti Quiz जो है स्टार्ट होने वाला है आप सभी का। So let's see who all are present in today's session. कौन कौन से बच्चे प्रेजेंट है आज के इस सेशन में। Good evening everybody, welcome to goprep channel. कैसे हैं सभी बच्चे? जल्दी जल्दी आ जाओ हमारे इस क्विज के लिए। हमारा क्विज जो है जल्दी स्टार्ट होने वाला है। Yes, this is going to be only zoology. Let's see who all are present in today's class. Hello Sudhir, Himanshu, Riya, Sushaila, Mahesh, Ritik, Riya, Biplab, Aya, जल्दी से आ जाओ। This is going to be class 11th full syllabus quiz, Menti quiz. Hope आप सभी तैयार हो इस क्विज के लिए, पढ़ के आए हो। जल्दी से ज्वाइन करो, जाइए मेंटी डॉट कॉम पे और यूज करिए कोड 6500639। जैसे आप, अ, ये कोड लगाओगे वैसे ही आप जो है ये मेंटी को ज्वाइन कर पाओगे। हेलो सुशैला, हेलो आयात, कोड है बेटा 6500639। 6500639 is our today's code. Okay, you are Arijit. Hello Arijit, join fast, use code 6500639। जल्दी जल्दी से ज्वाइन करो, हम लोग स्टार्ट करेंगे हमारा क्विज जल्दी से। आज हमारा क्विज होने वाला है क्लास 11th के सभी टॉपिक्स पे। Hope you all are ready, you all are prepared. Her Saturday usually हम लोग, अ, क्विज कंडक्ट करते हैं for all the class 11th topics. Join fast everybody. Hello creative queen, जल्दी जल्दी ज्वाइन करो हमारा quiz. This is going to be a very interesting quiz. Most of the questions will be NCERT based, important from NEET point of view. Aya. Hello Bilam. Good evening everyone. Thanks Ayat. How are you? Join कर लिया Menti Quiz? जिन भी बच्चों ने ज्वाइन नहीं किया है फटाफट से ज्वाइन करो। लाइक एंड शेयर जरूर करो अपने फ्रेंड्स के साथ में, आपके फ्रेंड्स को भी इनवाइट करो ताकि हम सब मिलके कम्पीट कर पाए। ओके, जल्दी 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 ज्वाइन करो, कुछ ही टाइम में हमारा स्टार्ट हो जाएगा Menti Quiz. पवन ज्वाइन कर लिया। Hello Anurag, join it fast. जैसे ही आप बोलोगे कि yes ma'am we have already, uh, joined and then I will start.
Let's wait for some time. बहुत सारे बच्चे जो हैं जुड़ते जा रहे हैं। Hello Ayesha, how are you? Menti quiz joined? जल्दी जल्दी ज्वाइन करो। फर्स्ट क्वेश्चन भी मिस नहीं करना है। एक भी क्वेश्चन अगर आप मिस कर देते हो तो आपका, अ, जो लीडर बोर्ड पे आने का जो चांस है वो उतना ही कम हो जाता है। तो please, uh, don't miss any of the questions of the Menti quiz. Hello Shiny, start. Shiny ने ज्वाइन किया। Hello Ayesha, you have already joined, very good. We will start our quiz in just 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 few seconds. Yes, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। हेलो महेश, देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। So first question of today's quiz on your screen. चलिए फर्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। जो भी नए बच्चे हैं please use code six five double zero six three nine. So first question, which type of epithelium is involved in a function to move particles or mu-, mucus in a specific direction? Simple, simple सा क्वेश्चन हमने कल ही डिस्कस किया है। बताइए क्या होगा correct answer. You are in tenth Ayesha, very good. Atif Aslam, उसके लिए बेटा धीरे धीरे आपको स्टार्ट करना पड़ेगा, आपको बहुत धीरे जो है अपना पढ़ाई स्टार्ट करना पड़ेगा, समझ समझ के अपने टीचर्स का हेल्प लेके, और फिर जो है आप अगर पढ़ाई करोगे तो डेफिनेटली समझ में आएगा। ओके, बिल्कुल घबराना नहीं है, घबराना नहीं है, थोड़ा थोड़ा जो है, अ, स्टार्ट करिए। Yes, the correct answer for this question was ciliated epithelium. Very good dear students. So mucus को रिमूव करने के लिए, पार्टिकल्स को मूव करने के लिए स्पेसिफिक डायरेक्शन में सीलिएटेड एपिथेलियम हेल्प करता है। Very good everybody. Let's see leader board क्या बोल रहा है हमारा लीडर बोर्ड, देखते हैं कौन कौन से बच्चे प्रेजेंट हैं हमारे लीडर बोर्ड में। Hello Shivam, I am absolutely fine, आप कैसे हो? So Snuggles, Snuggles is on top. Then Subhashmita, AIIMS की एक सीट इन्हीं की है। <laughs> कौन है बेटा? The hustler, Saumya, Ruchir, Swayampurna, Suryakant, Nikhil and tiger जिंदा है Hardy. <laughs> Okay, very good. So Snuggles is on top, जिन्होंने दिया है फास्टेस्ट रिप्लाई। और भी बच्चे जो है, इनिशियली uh, हमारा लीडर बोर्ड कुछ और होता है और एंड होते होते हमारा लीडर बोर्ड कुछ और हो जाता है, तो प्लीज ध्यान रखिए सभी बच्चे। ओके, ऑप्शंस दिखेगा बेटा, अगर आप, रिफ्रेश uh, कर सकते हो तो एक बार रिफ्रेश कर लो। Yes, I am absolutely fine Shivam. So जो नए बच्चे हैं please go to Menti dot com और यूज करिए code six five double zero six three nine to join our Menti quiz. So second question पे आते हैं, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन होने वाले हैं हमारे इस सेशन में। So second question on your screen, columnar epithelium is found in. Columnar epithelium कहाँ मिलेगा? ट्रैकिया में, स्टमक में, लंग्स में, यूट्रस में। This is a previous year question, mark it fast. Hello Ram, hello Aviral, Ajay.
Very good Ayesha. ऐसा नहीं है आतिफ। हेलो साधना। आ, देखो बेटा, सभी जो है सेम पोजीशन पे है, ऐसा नहीं है कि आप अकेले पे प्रेशर पड़ रहा है। सभी बच्चे आप, आप ही के पोजीशन पे है, सभी बच्चे स्कूल भी जा रहे हैं, स्कूल के लिए भी पढ़ रहे हैं, बोर्ड्स की तैयारी कर रहे हैं, NEET के लिए भी प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो बेसिकली सभी जो है अपना एफर्ट्स लगा रहे हैं। अभी आगे वो बढ़ता है, टॉप वो करता है जिसके एफर्ट्स ज़्यादा होते हैं, जिसके, uh, you can say जिसके जो कंट्रीब्यूशन ज़्यादा होता है और जिसका जो सेक्रीफाइस है वो ज़्यादा होता है, वो टॉप करता है। So stomach is the correct option for this question. Very good everybody. So चलिए आगे बढ़ते हैं। बहुत सारे बच्चे सही भी जवाब दे रहे हैं, कुछ बच्चे गलत भी जवाब दे रहे हैं। तो बेटा याद रखो ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, डायरेक्टली टेकन फ्रॉम एनसीईआरटी। ओके, तो याद रखो अगर रॉन्ग हो गया तो उसको लिख लो अलग से और बार बार उसे जो है आप, अ, रिवाइज करते रहो। सो लेट्स सी। अरे वाह, now Subhashmita is on top. Suryakant ने दिया है fastest reply. Then I can see Arijit as well in our leaderboard. Very good, Arijit. And then there is new addition, that is Himanshu. So very good everybody, keep it up. जोश जो है वो हाई रखो, बिल्कुल भी कम नहीं होने देना है। Let's move on to our next question. वही तो आयशा, देखो सिली मिस्टेक नहीं करना है बेटा, बट आपको इतना पता था, that is really nice. So चलिए let's move on to next question. Match the following का क्वेश्चन है। Simple squamous epithelium, simple cuboidal epithelium, non-ciliated simple columnar epithelium, transitional epithelium and pseudo-stratified non-ciliated columnar. तो बेसिकली ये जो क्वेश्चंस है ये मैं इसलिए लेके आई हूँ क्योंकि कल ही हमने किया था एनिमल टिश्यू का लोकेशन इन वन शॉट। तो अगर आपने वो अटेंड किया है लेक्चर, अगर आपने वो, अ, फ्लो चार्ट जो है ध्यान से पढ़ा है तो करेक्ट होगा आप सभी का आंसर। चलिए देखते हैं कितने बच्चे करेक्ट आंसर देते हैं। Okay, so correct option was A. Uh, 21 बच्चों ने करेक्ट जवाब दिया है। Very good everybody. Please don't forget to like and share this session. Subscribe करिए goprep NEET चैनल को, अपने फ्रेंड्स को इनवाइट करिए अपने साथ कंपीट करने के लिए, तभी मजा आएगा। Hello Prakash, how are you, good evening. जल्दी से ज्वाइन करो हमारा Menti Quiz Prakash.
Okay, so let's see, is there any change in our leaderboard? Okay, so no change in leaderboard. The hustler is on top. Hustler बेटा आप अपना नाम बता सकते हो मुझे। स्नगल्स का पोजीशन आ गया है नीचे, बट कोई बात नहीं, रीशफलिंग हमेशा होता रहता है। Hello Ayan, joint Prakash, very good. होता है ऐसा आयात, बट स्पीड भी जरूरी है, याद रखो, accuracy and speed both is important, both are important. फटाफट से ज्वाइन करो अयन हमारा Menti quiz. Go to Menti dot com and use code six five double zero six three nine. Next question, which of the following structures are present only in the female cockroach? ये गलत नहीं करना है, मैंने बताया हुआ है। Anal style, collateral gland, mushroom gland and anal cerci. Female cockroach में क्या प्रेजेंट होता है? Joined, very good. Honda Civic is coming. Okay, very nice. YouTube music. Hello KV. Please join our Menti quiz by going to menti dot com and use code six five double zero six three nine. जल्दी जल्दी ज्वाइन करो। Good evening. Hello Lakshmi. Hello Ram. So which of the following structure are present only in female cockroach? का करेक्ट आंसर था कोलैटरल ग्लैंड। देखो एनल सर्काई जिस बच्चे ने मार्क किया है वो बहुत ही कंफ्यूज हो गया है। उसे मैंने बताया था, सभी बच्चों को मैंने बताया था कि anal cerci will be present in both male and female cockroach. Am I right? जल्दी से बोलो, हाँ, एम आई राइट? और anal style will be present only in male cockroach. Collateral gland present होगा सिर्फ फीमेल कॉकरोच में और मशरूम ग्लैंड प्रेजेंट होगा सिर्फ मेल कॉकरोच में। ठीक है, तो आपके क्वेश्चन का आंसर होगा कोलैटरल ग्लैंड। वेरी गुड, जो बच्चों ने करेक्ट आंसर दिया है। मैं वाइट क्यों दिखाई दे रही हूँ? <laughs> क्योंकि मैंने फेयर एंड लवली लगाया है आज। So let's see leader board. Leader board में हसलर ऑन टॉप। बेटा आप अपना जो है आ, नाम बता सकते हो मुझे, अच्छा लगेगा। मुझे हसलर बोलना थोड़ा अजीब लग रहा है। Yes, Tarun Rajput is a new addition. Very good dear students. AIIMS की एक सीट मेरी है भी, अपना नाम बता सकता है। I would be glad to know. Leader board में कैसे आना है बिंदु, आपको देखो मेंटी डॉट कॉम पे जाना है बेटा, गूगल पे सर्च करो मेंटी डॉट कॉम और यूज करो code six five double zero six three nine. Okay, so let's move on to, let's move on to our next question. Let's move on to our next question.
क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे देखते हैं। Whose secretion nourishes the sperms in Periplaneta americana? Ejaculatory duct, vasa deferentia, mushroom gland and testis. तो किसका सिक्रीशन नरिश करता है स्पर्म को कॉकरोच में? चलिए फटाफट से बताइए what will be the correct answer. Yes, Honda Civic, good evening. Honda Civic ही वाईटी म्यूजिक है क्या? हेलो आतिफ बेटा, धीरे धीरे स्टार्ट करना पड़ेगा आतिफ असलम। मैं बार बार आपको बोल रही हूँ कि एनसीईआरटी से स्टार्ट करो, देखो धीरे धीरे सब कुछ समझ में आने लगेगा, एक बार में सभी बच्चों को समझ में नहीं आता है, ठीक है, सबका लेवल ऑफ अंडरस्टैंडिंग अलग अलग होता है, ठीक है, तो इस बात को ध्यान में रख के आप पढ़ाई करो, बिल्कुल भी डिसहार्टन होने का ज़रूरत नहीं है। Always stay motivated. So mushroom gland, mushroom gland is the correct answer. Uh, very good dear students, can you see ejaculatory duct and vasa deferentia will not be the answer at all. ठीक है, मशरूम ग्लैंड्स का सिक्रीशन जो है वो नरिश करता है स्पर्म को, right everybody? Hello Samia, hello Aryan, Anuj, join fast. So Suryakant is on top, मतलब आज तो मजा ही आ गया, आज तो हमारा जो लीडर बोर्ड है वो बार बार चेंज हो रहा है। ओके, टॉप पोजीशन जो है बार बार, अ, कोई और बच्चा लेके जा रहा है। Very good everybody. Now remember, remember it is not at all difficult to come into a leader board. बस फास्ट रिप्लाई करना है आपको, फास्ट जो है आपको अपना आंसर क्लिक करना है। Very good Subhasmita and Suryakant. Let's move on to our next question. जो भी नए बच्चे हैं बेटा, हमारा ये Menti Quiz चल रहा है on all the topics of class 11, full syllabus Menti quiz है। Menti dot com पे आप जाके यूज कर सकते हो code 6500639 in order to join the quiz. And yes, please don't forget to like and share this session and subscribe goprep NEET channel. Uh, चलिए आगे बढ़ते हैं, देखते हैं क्या है आपका next question. Question number 6 on your screen. How to join Rajkumar? You will have to go to menti.com and you will have to use code 6500639. Okay? You know everything, Ayat? Very good. चलिए A B C D option देखना है आपको और आपको बताना है कि कौन सा है correct option for cardiac cycle. Human physiology में कार्डियक साइकिल सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, तो बताइए क्या होगा करेक्ट आंसर।
Your time is up. Correct option था, करेक्ट ऑप्शन था A and not B. Okay, so याद रखो, याद रखो, करेक्ट ऑप्शन देने वाले बहुत ही कम बच्चे हैं बेटा। ये जो क्वेश्चन है ये दिया हुआ है एनसीईआरटी में, एनसीईआरटी बेस्ड क्वेश्चन है। कई बार इससे रिलेटेड जो है प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको मिलेगा। So basically what you need to do is after this session आप फिर से जो अपना एरर फाइल बनाने वाली हो और फिर से जो है इस चैप्टर को एक बार रिवाइज जरूर करने वाली हो। You can take help of my flow charts. Okay, हड़बड़ी में गड़बड़ी, यस बिल्कुल सही अविरल, तो इसलिए हड़बड़ी नहीं करना है, जल्दी में रिप्लाई आपको नहीं करना है। सो रुचिर ऑन टॉप, यार हर क्वेश्चन के बाद हमारा जो लीडर बोर्ड है वो चेंज होता जा रहा है। फास्टेस्ट रिप्लाई किया है इस सेशन में अहनफ अहमद खान ने और टॉप पे है Ruchir. Very good everybody. Let's move on to our next question. आप यही आंसर दे रहे हो अनुज, दे सकते हो, बट अच्छा होगा अगर आप मेंटी डॉट कॉम पे जाके हमारा ये Menti Quiz ज्वाइन करो। बहुत ही सिंपल है, बस गूगल सर्च करो मेंटी डॉट कॉम, कोड मांगेगा, कोड आप जो है डाल दो six five double zero six three nine and you will be able to join our quiz. Hello, चलिए let's move on to question number seven. Uh, कौन से टॉपिक्स आप क्लास टेंथ में पढ़ सकते हो बेटा? देखो आयशा, मैं सजेस्ट करूंगी क्लास टेंथ में ऑलरेडी आप फिजियोलॉजी पढ़ते हो, इजंट इट? बायो में फिजियोलॉजी होता है, तो उसको ज़रा डिटेल में पढ़ लो। जित रिप्रोडक्शन वाला चैप्टर है उसको डिटेल में पढ़ लो, तो बेसिकली इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ का पोर्शन आपका वही कंप्लीट हो जाएगा। ज़्यादा ध्यान दो फिजिक्स एंड केमिस्ट्री में। आई विल सजेस्ट टेंथ में आप फिजिक्स और केमिस्ट्री से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस कर सकते हो कर लो, ठीक है। जितने ज़्यादा लेवल में जा सकते हो उतने ज़्यादा लेवल में जाके क्वेश्चंस करोगे तो कहीं ना कहीं इलेवेंथ एंड ट्वेल्थ में आपका बर्डन कम होगा। Now next, uh, this question, what would be the cardiac output of a person? देखो इस तरह के क्वेश्चंस मैंने ऑलरेडी कराए हुए हैं। अगर स्ट्रोक वॉल्यूम 50 ml है और हार्ट बीट 72 है, सिंपल सा क्वेश्चन। कार्डियक आउटपुट का फॉर्मूला क्या होता है? Stroke volume into heart rate, isn't it? Stroke volume क्या होता है? Stroke volume is the volume of blood pumped by ventricles per beat. और कार्डियक आउटपुट क्या होता है? The total volume of blood pumped by heart in one minute, isn't it? तो हार्ट रेट को अगर आप मल्टीप्लाई कर दोगे स्ट्रोक वॉल्यूम से, then you will get cardiac output. Correct option was B. Very good everybody. Hope you all are enjoying this session. Please don't forget to like and share this session. Subscribe करिए goprep NEET चैनल को भी।
चलिए देखते हैं। हेलो ऋतिक, बहुत लेट से आए बेटा, कहाँ थे आप? So Subhashmita on top, very good dears. And Sanjana जो है is a new addition, Saumya is also a new addition. बहुत जल्दी जल्दी हमारा लीडर बोर्ड का, अ, जो सीक्वेंस है वो चेंज हो रहा है, that is really nice. Hello Rosie. So let's see what is question number 8 of today's session. So question number 8 आपके सामने, the most abundant type of white blood cell is, सबसे ज़्यादा पाया जाने वाला वाइट ब्लड सेल आपके ब्लड में कौन सा है? लिम्फोसाइट, न्यूट्रोफिल, मोनोसाइट या बेसोफिल? 5 कंटिन्यूसली रॉन्ग हो गया, बिल्कुल कंसेप्ट क्लियर नहीं है बेटा। क्वेश्चंस नोट डाउन करो, कौन से क्वेश्चंस आपके रॉन्ग हुए हैं उसको फिर से पढ़ना तो पड़ेगा। आज तो ऋतिक भी मुर्गा बन के दिखाएगा। चलो ऋतिक, इतने सारे क्वेश्चंस कौन गलत करता है? डेली आ रहे हो आप क्लास में, डेली आपके टीचर्स आपको इतना मेहनत से पढ़ा रहे हैं, आपके तो 100% जो है क्वेश्चन सही होने चाहिए। So the correct option is बेटा न्यूट्रोफिल। ओके, न्यूट्रोफिल सबसे ज्यादा पाया जाने वाला डब्ल्यूबीसी है। न्यूट्रोफिल के बाद आता है नंबर लिम्फोसाइट का। Fine, so correct option was neutrophil. Everybody understood? Is there any confusion? ये देखो ऋतिक बन गया है। क्या बना है ऋतिक? ऋतिक तो डॉगी बन गया है। डॉगी नहीं बनना है, मुर्गा बनना है। <laughs> करेक्ट आया तो very good. So leader board is saying Subhashmita on top. Ruchir ने दिया है fastest reply. Then there is Hardy and then there is Arijit, Ahnaf, Nikhil, Ames, Soumya and Sanjana. Very good everybody. Please don't forget to like and share this session with your friends. Subscribe करिए goprep NEET channel को। अच्छा, इस बार कुछ अलग। गुड अविरल। ओके, तो मतलब चेंज हमेशा होना चाहिए लाइफ में, तभी तो मजा आता है। वेरी गुड। और ये चेंज की शुरुआत होगी ऋतिक से। क्वेश्चन नंबर 9 आपके स्क्रीन पर। हाँ, नोट करते जाना है बेटा, जो भी गलत हो रहा है आंसर उस क्वेश्चन को नोट करते जाओ। Which of the following is incorrect with respect to lymph? Lymph, lymph, lymph सभी ने पढ़ा है, ब्लड सब पढ़ लेते हैं, लिम्फ छोड़ देते हैं। तो लिम्फ पे क्वेश्चन आ गया है आप सभी के सामने, चलिए बताइए। हाँ, नेक्स्ट वीक से क्लास जो है वो 4 बजे होगा। नेक्स्ट वीक से my class will be conducted at 4 P M. Okay, Tuesday से सैटरडे होता है मेरा क्लास। सो इवनिंग वाला class will be conducted at 4 P M.
Hello Gaurav, जल्दी से ज्वाइन करो Menti quiz. Full class 11 का सिलेबस होगा इस Menti Quiz में। And please don't forget to subscribe goprep NEET channel. बहुत सारे इंटरेस्टिंग और अमेजिंग सेशंस होते हैं। So correct option is white blood cells are absent in the lymph. आपसे पूछा था गलत स्टेटमेंट कौन सा है, तो यही तो है गलत स्टेटमेंट बेटा। आपने क्वेश्चन अगर ध्यान से नहीं पढ़ा तो आप कर दोगे सिली मिस्टेक। तो ध्यान रहो, ध्यान रखो, ध्यान लगा के पढ़ना भी बहुत ज़रूरी है। किसी भी क्वेश्चन को मिसक्लिक नहीं करना है, इसके साथ में जो है जल्दबाजी नहीं करना है। ओके, यस आदर्श बेटा बहुत लेट हो गए हो, क्वेश्चंस आपके काफ़ी मिस हो गए होंगे। <laughs> तो देखते हैं Suryakant, Suryakant is on top and Tarun Rajput फिर से आ गए हैं हमारे लीडर बोर्ड में। सही बता दिया अविरल, वेरी गुड। <laughs> चलो thanks Gaurav. Let's move on to our next question, question number 10 आपके स्क्रीन पर। ओके, हेलो धीरज, 23rd rank आया, good. Choose the correct option. Statement 1, conducting part of respiratory system filter air from dust. 70% of the oxygen is transported in the form of oxyhemoglobin. NCERT की लाइन है यार। चलो बताओ क्या होगा करेक्ट स्टेटमेंट, क्या है रॉन्ग स्टेटमेंट। ज्यादातर क्वेश्चन जो है मेरे सेशन में बेटा that will be NCERT based, that will be NEET based. Okay, कोई बात नहीं संजय, अभी भी आप ज्वाइन कर सकते हो हमारा Menti Quiz, अभी भी आप लीडर बोर्ड में आ सकते हो। 6500639 आपको कोड यूज करना है। और याद रखो गलत आंसर देने पे बनाया जाता है यहाँ पे मुर्गा, तो रेडी रहो, ठीक है। So choose the correct option में था थर्ड ऑप्शन जो है करेक्ट था, only statement 1 was correct. NCERT का लाइन है, ठीक है। क्यों नहीं मिलोगे ऋतिक? हम्म, पहला डे है कविता, वेरी गुड। होप आपको जो है मजा आ रहा होगा इस सेशन में। जो भी क्वेश्चंस बेटा आपके गलत होते जा रहे हैं उन सभी क्वेश्चंस को आप नोट डाउन करते जाओ, उन सभी क्वेश्चंस को आप एरर फाइल में लिखते जाओ और रिवाइज करते जाओ। Okay, so can you see Hardy is on top, Swayampurna ने दिया है फास्टेस्ट रिप्लाई और Riya Srivastava is a new addition in our leader board. Very good Riya, keep it up. Again correct, very good. Okay, अगर किसी के कुछ क्वेश्चंस मिस हो गए हैं वो जाके आगे, अ, जो है सेशन को वापस से देख के और उन क्वेश्चंस को, अ, फिर से जो अटेम्प्ट करेगा। अगर उसमें कुछ गड़बड़ होता है तो उसको भी लिख लेना है आपको अपने एरर फाइल में। कोई बात नहीं आयात, आप जो है ट्राई करते जाओ, अल्टीमेटली जो है आपका स्पीड और एक्यूरेसी दोनों पे कमांड हो जाएगा। Now select true और फॉल्स। 1 2 3 4, चारों स्टेटमेंट ध्यान से पढ़िए और बताइए कौन सा है करेक्ट स्टेटमेंट और कौन सा है रॉन्ग स्टेटमेंट। एनसीईआरटी से लिया गया है, मैंने जो फ्लो चार्ट्स दिया था उससे भी जो है आप इसको सॉल्व कर सकते हो, डोंट वरी। नाइनटीन्थ पे वेरी गुड। 4 बजे स्कूल से आते हो, ओहो कोई बात नहीं, उसके बाद जो है आप इसका, अ, सेशन को देख सकते हो, पर मिस नहीं करना है किसी भी बच्चों को। अगर वो लाइव अटेंड नहीं कर पा रहा है डोंट वरी, बट बाद में जो है जाके आप उस सेशन को प्लीज़ ज़रूर देखिए। So your time is up. Correct option was second one. First and second statement was absolutely correct and third and fourth statement were false. Okay, understood? कैसे ज्वाइन करना है मेंटी? बेटा मेंटी डॉट कॉम आपको टाइप करना है गूगल पे जाके और वहाँ पर कोड मांगेगा, कोड आप दो 6500639, देखो स्क्रीन पे ऊपर लिखा हुआ है। Hello Divya, welcome to the Menti quiz. Arijit, connection lost, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, डोंट फील सैड बेटा। Yes Divya, I am absolutely fine. Let's see leader board क्या बोल रहा है। ज्वाइन कैसे करना है सीमा? मेंटी डॉट कॉम पे जाइए, यूज करिए कोड 6500639। एंड नए बच्चे जो भी हैं प्लीज आप सब्सक्राइब करना मत भूलो goprep NEET चैनल को। डेली बहुत ही इंटरेस्टिंग और अमेजिंग क्लासेस होती है, then you will be notified about the classes. Okay, so tiger जिंदा है, हार्डी, मतलब ये सलमान के फैन लगता है। So he is on top. Okay, no, uh, other change in our leader board. Suryakant second position पे, सुभाषमिता थर्ड पोजीशन पे, फास्टेस्ट रिप्लाई किया है रुचिर ने। ओके, मेंटी डॉट कॉम पे जाना है बेटा। हेलो हर्ष, आपको बेटा मेंटी डॉट कॉम पे जाना है। देखो ऊपर स्क्रीन पे लिखा हुआ है, कोड आप यूज करोगे 6500639 and with the help of this code you will be able to join our Menti quiz. Okay, बहुत ही सिंपल तरीका है ज्वाइन करने का, एकदम सिंपल तरीका है ज्वाइन करने का। 37 तो बहुत पीछे है ऋतिक, स्पीड अप। यस, अनुज मुर्गा बन गया है। अनुज ने लगता है क्वेश्चन गलत कर दिया। तो सभी बच्चे जो भी क्वेश्चन गलत करते हैं उसके बाद उनको बनना पड़ेगा मुर्गा, ठीक है। सो क्वेश्चन नंबर 12 आपके स्क्रीन पर। मुकेश अम- <laughs> कोई बात नहीं अरिजीत। चलो ऋतिक भी बन गया है मुर्गा। So emphysema is a condition resulting from cigarette smoking, liquor consumption, drug addiction, reduced oxygen carrying capacity of blood. बहुत इंपॉर्टेंट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, कई बार पूछा जाता है एग्जाम में। Emphysema, emphysema, emphysema is related to what? 100% accuracy होगा इस क्वेश्चन का। ये क्वेश्चन वही बच्चा गलत करेगा जो अक्कड़ बक्कड़ बम्बे बो करता हो, या जो तुक्का लगाता हो, या जो जय माता दी करके टिक लगाता है। चलो देखते हैं। Yes definitely Kavita, I teach zoology, my classes are conducted at 5 PM from Tuesday to Saturday, but, but next week से मेरा क्लास कंडक्ट होगा 4 पी एम डेली, ठीक है। I teach zoology, I give flow charts, I take Menti quizzes. Okay, so correct option was cigarette smoking. अभी देखो ये जो बच्चे हैं ना, ये लिकर कंजप्शन वाले, ये लिकर कंजप्शन वाले ना जय माता दी वाले बच्चे हैं। ड्रग एडिक्शन वाले जो है ना, ये तुक्के वाले बच्चे हैं, और ये जो है थर्ड वाले, ये अक्कड़ बक्कड़ वाले बच्चे हैं, है ना। तो ये सारे बच्चे जो है, ये थर्ड फोर्थ, अ, सेकंड थर्ड और फोर्थ ऑप्शन जिन्होंने मार्क किया है, वो जल्दी से मुर्गा बन जाओ। Okay, let's move on to our leader board. गलत हो गया आयात, कोई बात नहीं। हम्म, चलिए लेट्स सी। ड्रग क्यों नहीं, ड्रग बिल्कुल नहीं आएगा बेटा। Emphysema is related to cigarette smoking. दो तरह का एम्फाइसेमा होता है, एक होता है कंजेनाइटल, एक होता है एक्वायर्ड। एक्वायर्ड होता है because of cigarette smoking, okay, and congenital होता है, कंजेनाइटल होता है which is, uh, present since birth. Fine. So leader board बोल रहा है Hardy is still on top. Swayam Purna ने दिया है fastest reply and there is no change in our leader board. Okay, okay, 24-25 rank, कोई बात नहीं कविता, आपका रैंक जो है धीरे धीरे इंप्रूव होगा, don't worry at all. Offline classes नहीं हो रहा है बेटा, ऑफलाइन क्लासेस नहीं है, सिर्फ ऑनलाइन क्लासेस के बहुत सारे ऑप्शंस हैं आपके पास में, आप ज्वाइन कर सकते हो। कमेंट सेक्शन में जाके आपको एक डिस्क्रिप्शन बॉक्स मिलेगा, वहाँ पे सारे इन्फॉर्मेशन अवेलेबल है, आपको फ़ोन नंबर भी मिलेगा, आपको ईमेल आईडी भी मिलेगी, आप उस पर जाके जो है कॉन्टैक्ट कर सकते हो and it will be very helpful for you all. Okay, yes Vishal, like I told you, comment section में जाके आप जो नंबर है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा, वहाँ पे कॉल करके आप सारे इन्फॉर्मेशंस ले सकते हो। Okay, 18th rank, very good Anshuman. आओगे बेटा विरल, धीरे धीरे आप भी लीडर बोर्ड में जो है मुझे नजर आओगे। So question number 13 on your screen.
कोई बात नहीं महेश, एंजॉय द session. सारे जो है क्वेश्चंस को गो थ्रू करना is important. So which is known as a neurohypophysis? Neurohypophysis किसे बोला जाता है? Anterior pituitary, posterior pituitary, hypothalamus और पीनियल ग्लैंड। चलिए बताइए। हेलो रेखा, बिल्कुल there are many courses for class 11th, class 12th, बहुत सारे कोर्सेज है बेटा, CRASH COURSE भी है, सभी के लिए कोर्सेज आप सभी ज्वाइन कर सकते हैं। प्लीज़ कॉन्टैक्ट करिए, अ, हमारे स्टाफ से by going into the comment section and into the description box. Correct option is posterior pituitary को बोला जाता है neurohypophysis. Okay, hypophysis is the pituitary gland. Fine, तो करेक्ट ऑप्शन होगा B, that is posterior pituitary. बिल्कुल सही music lover Ajay. Okay, thirty fourth rank, बहुत पीछे हो, बहुत पीछे हो आज तो ऋतिक, मतलब मुझे लगता नहीं है कि आप एंड तक आते आते जो है इलेवेंथ पोजीशन पे भी आ सकते हो अपने। So Hardy still on top, no new change in our leader board. Hello Rahul, joined, very good. So hope you are enjoying this session. नए बच्चे please don't forget to subscribe goprep NEET channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलिए बताइए, क्वेश्चन नंबर 14 आपके सामने है। ADH is synthesized in anterior pituitary, posterior pituitary, hypothalamus and none. So, confuse करने वाला क्वेश्चन है ये। क्वेश्चन ऐसा है जिसमें बच्चे हमेशा कंफ्यूज हो जाते हैं। चलो बताओ क्या होगा correct answer. Hello Ajit, class 11th अगर आप ठीक से पढ़ाई नहीं कर रहे हो, देखो बेटा, not good in studies is, you can not say that this is a category of student. So basically अगर आप मेहनत करते हो, अगर आप, uh, मन लगा के पढ़ाई करते हो, अगर अपने लाइफ में आप कुछ सेक्रीफाइसेस करते हो, तो डेफिनेटली आप क्लियर कर सकते हो NEET. Hello Rushi, good evening. बहुत लेट हो गए हो आप। So correct option is hypothalamus. देखो बेटा यहाँ पर क्या लिखा है, क्वेश्चन में लिखा है सिंथेसाइज्ड, फाइन। तो सिंथेसाइज करता है हाइपोथैलेमस और सिक्रीट करता है पोस्टीरियर पिट्यूटरी। सो हाइपोथैलेमस में सिक्रीशन होता है एंटी डायूरेटिक हार्मोन का, which is also known as vasopressin, और वो स्टोर होता है जाके पोस्टीरियर पिट्यूटरी में और वहाँ से रिलीज होता है। अगर क्वेश्चन में होता एडीएच is released by, तब आपका आंसर होता पोस्टीरियर पिट्यूटरी, बट यहाँ पे सिंथेसाइज पूछा है तो आपका आंसर होगा हाइपोथैलेमस। एम आई क्लियर? सभी बच्चों को क्लियरली समझ में आया?
समझ गए? ओके, तो चलिए बढ़ते हैं आगे, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या है। उसके पहले हम देखेंगे लीडर बोर्ड भी। Okay, 31, okay, improving, clear Kirti, very nice, Rekha, Kavita, very good. So चलिए देखते हैं, is there any change in our leader board? So leader board में जो चेंज है वो है सूर्यकांत टॉप पे पहुंच गया है। आज का जो आ, हमारा सेशन है वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है। क्यों? क्योंकि हमारा लीडर बोर्ड बार बार चेंज हो रहा है, नए नए बच्चे जो है वो टॉप कर रहे हैं। Very good dear students, let's move on to our next question. कितने बजे स्टार्ट होती है मेरी क्लास? बेटा आज पाँच बजे स्टार्ट हुई है। ट्यूसडे से मेरी क्लास चार बजे स्टार्ट होगी। ट्यूसडे से सैटरडे मेरी क्लास होगी फोर पी एम पे। So next week from Tuesday to Saturday मेरा क्लास चार बजे होगा, जिसमें हम पढ़ते हैं क्लास इलेवेंथ का पूरा सिलेबस, जिसमें हम आ, पढ़ते हैं फ्लो चार्ट, जिसमें हम पढ़ते हैं diagram based questions, numerical based questions, Menti quizzes भी होते हैं। Okay, so please don't forget to join from four P M onwards on Tuesday. So question number 15 आपके स्क्रीन पर। यस बेटा, नेक्स्ट वीक से चार बजे। Okay, so statement one, pituitary is the smallest endocrine gland. Oxytocin is secreted from anterior pituitary. Simple simple statement, जल्दी बताओ क्या होगा करेक्ट स्टेटमेंट। क्लियर सभी को? प्रकाश is back. जाते कहाँ हो प्रकाश, तुम कहाँ जाते हो? हाँ बताओ, मेंटी छोड़ के कोई जाता है ऐसे? क्लास छोड़ के कोई जाता है? कहाँ जाते हो? हम्म, नहीं बेटा, अभी ट्यूसडे से बेटा चार बजे क्लास होगी दिव्या। ओके ऋषि, नेटवर्क इशू आ गया था। ओके, मुझे लगा पतंग उड़ाने चले गए थे। So both the statement is incorrect. Can you see accuracy level कितना खराब है? सिर्फ पांच बच्चों ने करेक्ट रिप्लाई किया है। Smallest endocrine gland will be pineal gland, pineal gland, pineal gland जो सिक्रीट करता है मेलाटोनिन। समझ में आया? तो ये स्टेटमेंट है रॉन्ग। सिर्फ पांच बच्चों के कंसेप्ट क्लियर है, बाकी सारे बच्चे गुल हो गया, पूरा सिलेबस गुल हो गया, पढ़ाया हुआ है मैम ने फिर भी कुछ नहीं आ रहा है। So pineal gland is the smallest endocrine gland and oxytocin will not be secreted by anterior pituitary, it will be secreted by posterior pituitary. Am I right? समझ गए? सिर्फ पांच बच्चे यार, कम ऑन। सही है अजय।
हेलो समीर, सो याद रखो बेटा, ऐसे ब्लंडर नहीं करोगे आप सभी, ध्यान रखो, मेहनत करो, थोड़ी मेहनत की ज़रूरत है, रिवीजन की ज़रूरत है। Okay, so let's see our leader board. कोई बात नहीं, कोई बात नहीं अविरल, फिर भी आप अटेंड कर रहे हो, this is really nice. जो क्लास 11th में है मैं उनको भी सजेस्ट करूंगी कि Full Syllabus Menti ज़रूर अटेंड करो, क्योंकि अल्टीमेटली करना तो आपको Full Syllabus ही है, isn't it? So please please Full Syllabus Menti सभी बच्चे जो है अटेंड करेंगे, चाहे वो क्लास 11th में है, चाहे वो क्लास 12th में है, चाहे वो ड्रॉपर है। सो टाइगर जिंदा है is on top. स्वयं पूर्ण ने दिया है फास्टेस्ट रिप्लाई। यस, जो भी, जो भी गलत कर रहा है फटाफट से मुर्गा बन जाओ, फटाफट से मुर्गा बन जाओ। क्वेश्चन नंबर 16 आपके स्क्रीन पे है, तब तक मुर्गा बनो। Let's see क्या है क्वेश्चन नंबर 16। 25 क्वेश्चंस है इस सेशन में, सारे क्वेश्चंस क्लास 11th के टॉपिक से है। The enzyme called pepsinogen is secreted by. Pepsinogen कौन सिक्रीट करता है? Parietal cells, neck cells, chief cells, intestinal cells. तो बेसिकली पूरा सिलेबस आपका रिवाइज हो जाएगा। जहां जहां पे मेरे बच्चे प्रॉब्लम्स फेस करते हैं वो सारे क्वेश्चंस यहां पर इंक्लूडेड है। ओके, सो कहीं ना कहीं आपका फुल क्लास 11 के सिलेबस का हो रहा है revision. So parietal cell, neck cell, chief cell या इंटेस्टिनल सेल सिक्रीट्स पेप्सिनोजन। जल्दी से जो है आंसर करो। <laughs> हेलो संध्या, what happened? अच्छा, सो हाँ बेटा, मैंने एनसीईआरटी जो है सिखाया है समीर, because NCERT based questions आता है NEET में, but don't worry, don't worry, एक एनसीईआरटी भी आप रीड करते जाओ अपने सिलेबस के साथ साथ में। चलो, कितने सारे मुर्गे नजर आ रहे हैं मुझे। <laughs> वेरी गुड, uh, कोई बात नहीं राहुल। करेक्ट ऑप्शन है चीफ सेल्स, याद रखो चीफ सेल्स रिलीज करता है पेप्सिनोजन, पराइटल सेल रिलीज करेगा एचसीएल। सो अब कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। So let's move on to our, uh, leader board first. Fortieth position, पीछे जाता जा रहा है ऋतिक, तो डबल मुर्गा नहीं, आपको तो ऐसे 10 बार मुर्गा बनना चाहिए। Hello Pooja, how are you? Fifteenth पे, वेरी गुड आयात। सो लेट्स सी, टाइगर जिंदा है, still on top, Suryakant second position, Subhashmita is on the third position. Let's move on to our next question. नए बच्चे please please goprep channel subscribe करना ना भूलें, लाइक और शेयर जरूर करें इस सेशन को। कितनी बार बोलना पड़ेगा, थोड़ा फटाफट से लाइक कर दो जल्दी, तभी तो मजा आएगा। सो क्वेश्चन नंबर 17 आपके स्क्रीन पर। Yes I am perfectly fine Pooja. ये देखो ऋतिक बन गया ना मुर्गा, अभी मजा आया। <laughs> Mm, अच्छा वेरी गुड अविरल, बट उसको रिवाइज भी करते रहना, नहीं तो आप भूल जाओगे। ये मोहम्मद मुनासिब तो फिश बन गया है, very good. So which of the following statement is incorrect regarding lysozyme present in saliva? It acts as an antibacterial agent, it prevents infection, it acts as an enzyme, all of these. So basically आपको बताना है इनकरेक्ट स्टेटमेंट. चलो बताओ क्या है होगा correct answer. Amit, colour colour next time change करेंगे बेटा, अभी जो है थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है चेंज करने में। Yes Pooja, you are new, hope you are enjoying this session, please keep on watching. So correct option is it act as an enzyme. Lysozyme secreted in saliva, what is this? This is antibacterial agent. Okay, it does not act as enzyme. So correct option था 3. Correct, सभी बच्चे समझ गए? Okay, अभी मैं क्या पढ़ा रही हूँ? अभी मैं क्लास 11th का पूरा फुल सिलेबस रिवाइज करा रही हूँ पूजा। कल ही हमने, कल का आपको सेशन मिलेगा मेरा, कल ही हमने जो है फ्लो चार्ट पढ़ा है एनिमल टिश्यू का, तो सारे एनिमल टिश्यू का लोकेशन जो है हमने कवर कर लिया है कल के सेशन में। अगर आपसे मिस हो गया होगा तो प्लीज़ जाके देखिए। जो भी नए बच्चे हैं, very good, welcome to goprep channel and please subscribe करके जाइए चैनल को। और सभी बच्चों को मैं बता दूं कि क्लास 11 का सिलेबस हम लोग रिवाइज कर रहे हैं। This is full class 11th Menti. कल के क्लास में हमने एनिमल टिश्यू का सारा लोकेशन वन शॉट में रिवाइज किया था। इसी तरह के अच्छे अच्छे सेशंस जो है आते जाएंगे आप सभी के लिए goprep चैनल पे। ट्यूसडे से सैटरडे होती है मेरी क्लास और 4 बजे होगी अब से <laughs> next week. So Suryakant is on top, then Subhasmita and Swayam Purna. So very good everybody, let's move on to our next question. बिल्कुल बीच बीच में मेंटी सेशन भी होते हैं, वीक में 2 बार मेंटी सेशन होते हैं। क्वेश्चन नंबर 18 आपके स्क्रीन पर। Hello Srishti, Ninja, Manish, Telegram channel है मेरा doctor Priyanka day underscore zoology expert. Hello Swayam Purna, very good बेटा। Hello Kajal. So which amongst the following pancreatic enzyme acts upon proteins, peptones and proteoses and converts them to dipeptides? चलो बताओ। So amylase, lipase, chymotrypsin and nuclease. क्या होगा करेक्ट आंसर? जल्दी से बताइए। फोर्टी फिफ्थ पे आ गए हो प्रकाश, वेरी गुड।
Telegram, Telegram channel है बेटा doctor Priyanka day, without any space, D capital P capital D capital underscore zoology expert. Okay, Menti मत छोड़ो, मत छोड़ो। Chymotrypsin is the correct answer. This is a proteolytic enzyme जो रिलीज होता है पैंक्रियाटिक जूस में। ओके, समझ गए? जिस भी बच्चों ने गलत किया है नोट डाउन कर लो इस क्वेश्चन को। फाइन, चलो let's move on to, let's move on to our leader board. देखते हैं कौन है टॉप पे। ज्वाइन कैसे करना है? ज्वाइन करने के लिए मेंटी डॉट कॉम पे जाना है आपको और यूज करना है code six five double zero six three nine. Okay, so leader board पे Suryakant on top, Subhashmita second position पे, स्वयंपूर्णा थर्ड पोजीशन पे। वेरी गुड, सभी बच्चे जो है टॉप टेन पे अपना पोजीशन बनाए हुए हैं, कोई भी अपनी जगह से नहीं हिल रहा है। वेरी गुड, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। आ, बेटा ये नाइनटीन्थ क्वेश्चन चल रहा है, ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन है टोटल हमारे इस सेशन में। एटीन्थ पे आ गए, very good Kavita. Question number nineteen आपके स्क्रीन पर। Choose the incorrect one. Marine fishes are ammonotelic, mammals are ureotelic, birds are uricotelic, insects are uricotelic. So incorrect option आपको बताना है, जल्दी बताओ इनकरेक्ट ऑप्शन कौन सा है। वेरी गुड अविरल, जितने ज्यादा क्वेश्चंस आप एक क्वेश्चन उससे कर सकते हो आपको करना चाहिए। एक चैप्टर के जितने क्वेश्चंस आप लगा सकते हो आप लगाइए। हेलो शशि, हेलो संध्या, काफी सारे नए बच्चे मुझे नजर आ रहे हैं। Very good. So your time is up. Correct option था बेटा first one. Okay, marine fishes are not aminotelic, ammonotelic, marine fishes are ureotelic. याद रखेंगे सभी बच्चे, नोट डाउन कर लेंगे इस पॉइंट को कि मरीन फिशेस जो है वो यूरियोटेलिक होते हैं, तो ये है गलत आंसर। मैमल्स यूरियोटेलिक है, this is the correct answer. Birds uricotelic है, ये यूरिक एसिड, अ, जो एक्सक्रीट करते हैं, और इंसेक्ट्स भी जो है वो यूरिक एसिड एक्सक्रीट करते हैं। ओके एवरीबॉडी समझ गए? तो चलिए good evening, let's move on to our leader board. Please don't forget to like this session. Priyanka ma'am के सेशन को लाइक करना मत भूलिए, सब्सक्राइब करिए goprep NEET चैनल को। बहुत सारे अच्छे अच्छे जो है आपको फ्लो चार्ट्स मिलेंगे एंड बहुत सारे मेंटी क्विजेस मैं आपके लिए लेके आई आऊँगी। So correct option was first जैसे हमने देखा, और टॉप पे है स्वयं पूर्णा, then Ahnav, then Hardy. तो देखते हैं कौन टॉप करेगा हमारा ये मेंटी क्विज। कर दिया, very good, thank you very much. Let's move on to our next question. Thanks dear Pujita. So question number 20 on your screen. इतना वाइट क्यों हो रही हो? This some problem, but don't worry, ठीक हो जाएगा नेक्स्ट सेशन में। Which of the following है? Kangaroo, pigeon, rabbit, both A and C. Animal kingdom मेरा फेवरेट चैप्टर, जल्दी से बताओ क्या है correct option for this question number 20। बहुत सारे बच्चों को एनिमल किंगडम नहीं पसंद आता है ना, कौन कौन बच्चे जिनको एनिमल किंगडम नहीं पसंद आता है, जल्दी बताओ। मुझे तो सबसे ज्यादा इंटरेस्टिंग चैप्टर यही लगता है। So correct option, correct option is both A and C. Okay, so ureotelic animal होगा kangaroo and rabbit. Pigeon, pigeon जो एक बर्ड है उसका नाइट्रोजनस वेस्ट होता है uric acid. Please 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 keep in mind कि नाइट्रोजनस वेस्ट बर्ड्स का, नाइट्रोजनस वेस्ट इंसेक्ट्स का होगा यूरिक एसिड। ओके, समझ गए सभी बच्चे? So let's move on to, let's move on to our leader board. Favourite chapter है निंजा गेमर, वेरी गुड। बोरिंग कहाँ, इतना इंटरेस्टिंग चैप्टर है। ऋतिक, अमित को लगता है ना बिल्कुल बोरिंग लगता है ना? हम्म, यस। तो स्वयं पूर्णा इज ऑन टॉप। तो जिसको भी बोरिंग लगता है वो क्या करेगा, वो जो है जाके सिर्फ और सिर्फ एनसीईआरटी की एक बार रीडिंग लगाएगा, एग्जाम्पल सारे लिख लेगा और हर फाइलम के पाँच इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बस नोट डाउन करेगा। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। प्लांट किंगडम नहीं अच्छा लगता अनुज को। 51, बहुत पीछे है पोजीशन आपका साम्या, बट कोई बात नहीं, लगे रहो इसी तरह से, कभी ना कभी आप भी लीडर बोर्ड में नजर आओगे मुझे। लेंदी, हाँ बहुत लेंदी है, इसलिए सिर्फ और सिर्फ मैंने बोले हर फाइलम के पाँच पॉइंट्स नोट डाउन करो, उसको बार बार रिवाइज करो। तो choose the correct option. Uraemia can lead to kidney failure. Squamous epithelium is present in the alveoli and blood capillaries. Nephridia are the excretory structure in earthworm. All the above. चलिए बताइए। हेलो यश, हाँ मुर्गा तो बनना पड़ेगा भाई, उसमें मतलब कोई आ, किसी को भी छूट नहीं है, तो जो भी गलत का आ, आंसर देगा उसको बनना पड़ेगा मुर्गा। अच्छा दिव्या, चलो करेक्ट ऑप्शन है all the above. Uraemia, uraemia कौन सा कंडीशन होता है? Whenever there is increase in urea in your blood. Urea, urea and emia का मतलब होता है blood. So increase in urea in blood को बोला जाता है यूरीमिया, जिसके वजह से हो सकता है kidney failure. Squamous epithelium present होता है एल्वियोलाई और ब्लड कैपिलरीज में, मैंने आपको कल ही बताया है। एंड नेफ्रीडिया जो है एक्सक्रीटरी ऑर्गन है अर्थवॉर्म में। तीन तरह के नेफ्रीडिया होते हैं, इंटेग्यूमेंट्री, फेरेंजियल एंड सेप्टल, है ना। तो फिर करेक्ट ऑप्शन होगा four, that is all the above. अगर आपने ये गलत किया है क्वेश्चन, मुर्गा बन जाइए और इस क्वेश्चन को लिख लीजिए अपने एरर फाइल में और बार-बार करते जाइए रिवाइज। ओके, जो मुर्गा नहीं बनेगा, जो मुर्गा नहीं बनेगा उसको जो है, उसको जो है नेक्स्ट क्लास में फिर कुछ और बनना पड़ेगा, ठीक है। तो स्वयं पूर्णा is on top, और क्या बनना पड़ेगा वो मैं नेक्स्ट क्लास में बताऊंगी। स्वयं पूर्णा is on top. अ, देखते हैं लास्ट क्वेश्चन जल्दी आने वाला है, देखते हैं कौन टॉप करता है हमारे इस सेशन को। वेरी गुड काजल, चिकन बन रहा है अमित। क्वेश्चन नंबर 22 आपके स्क्रीन पर। Uh, actin is made up of, tell me fast, actin is made up of meromyosin, troponin, tropomyosin and both B and C. समझ गए? वेरी गुड, गधा। Okay, uh, let's see what is the correct option. Meromyosin, troponin, tropomyosin and both B and C. Actin किससे बना है? स्ट्रक्चर जो है मैंने बताया हुआ है। एक मैं, अ, डायग्राम बेस्ड सेशन लेके आने वाली हूँ जिसमें टॉप 10 डायग्राम बेस्ड क्वेश्चंस होंगे आप सभी के लिए। ओके, बहुत ही इंटरेस्टिंग सेशन होगा। I tell you beforehand. Yes definitely Pujita, you can go and watch my previous lectures जिसमें मैंने एनसीईआरटी अंडरलाइन कराया है together with all the extra information. जो भी ज़रूरी है उस चैप्टर के लिए वो भी मैंने जो है लिखवाया है। Please go and make sure you are watching, uh, those sessions. Okay, so correct option, correct option was both B and C बेटा। सो ट्रोपोनिन एंड ट्रोपोमायोसिन बनाता है एक्टिन। एक्टिन याद रखो, एक्टिन जो है एक्टिन में के स्ट्रक्चर में होता है F actin together with tropomyosin and troponin. Troponin के होते हैं तीन सब unit, troponin C, troponin I and troponin T. Troponin C bind करता है कैल्शियम से, वो पुल करता है बाकी के ट्रोपोनिन सब यूनिट को, साथ ही ट्रोपोमायोसिन को। So tropomyosin is the protein जो मास्क करके रखता है myosin binding site on actin. Fine. तो जैसे ही ट्रोपोमायोसिन अपने पोजीशन से हिलता है वैसे ही there is formation of cross bridge. Cross bridge formation किसके बीच में? एक्टिन और मायोसिन के बीच में। समझ गए सभी बच्चे? आएगा का, आ, काजल बेटा आएगा, पढ़ते जाओ, पेशेंस रखो, बार बार जो है रिवाइज करो, सब कुछ समझ में आने लगेगा। आ, तो let's see, Swayam Purna, Swayam Purna is on top, Suryakant second position पे एंड हार्डी है थर्ड पोजीशन पे। कोई भी चेंज नहीं है हमारे लीडर बोर्ड में, कोई बात नहीं। ये देखो अनुज तो मतलब मस्त एकदम फॉर्म में ही आ गया है। Question number 23, thirteen position Kavita, very good. So low calcium in the body fluid may be the cause of. Calcium अगर हमारे बॉडी फ्लूइड में कम हो जाता है तो उसके वजह से कौन सा डिजीज होगा? टेटनी, अनीमिया, एंजाइना पेक्टोरिस या गाउट। हेलो जितेंद्र, जल्दी से बताओ क्या होगा करेक्ट ऑप्शन। ऋतिक का पोजीशन तो आज आगे बढ़ ही नहीं रहा है। Come on Hrithik, speed up, जल्दी जल्दी जो है मार्क करो correct option. Speed and accuracy कहाँ गया? हम्म, कोई बात नहीं, नेक्स्ट क्लास में जो है, नेक्स्ट क्लास में जो है आप अच्छा परफॉर्म करना। Okay, good evening, good morning नहीं है, देखो गुड मॉर्निंग नहीं, गुड इवनिंग हो रहा है बेटा। Okay, thanks Kajal. So correct option is tetany बेटा। कैल्शियम आयन के कम होने से बॉडी फ्लूइड में होता है टेटनी। टेटनी क्या है? टेटनी है prolonged contraction without relaxation. Okay, so prolonged contraction of muscles जब होता है विदाउट रिलैक्सेशन तो उस कंडीशन को बोला जाता है टेटनी, जो कैल्शियम आयन के कम होने के वजह से हो सकता है। And yes, most importantly parathyroid hormone के कम होने के वजह से भी हो सकता है, जिसके वजह से कैल्शियम आयंस कम होंगे। ओके, चलिए लीडर बोर्ड देखते हैं। Very good dear. Let's see, let's see what is our leader board saying. क्या बोल रहा है लीडर बोर्ड, जल्दी देखते हैं। Swayam Purna on top, Suryakant second position पे and Subhashmita is on the third position. So बहुत ही इंटरेस्टिंग होता जा रहा है session. First position continuously change हो रहा है हमारे सेशन में। रॉन्ग हो गया कविता, ध्यान से जो है, ध्यान से जो है रिप्लाई करना है आपको।
Uh, question number 24 on your screen. Okay. <laughs> Wow, Garvit, very nice. और कोई है जो बाकी के और प्लैनेट पे है? So statement 1, actin is made up of troponin, tropomyosin and F-actin. Statement 2, myosin head contains actin and ATP binding site. So बताइए कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है और कौन सा स्टेटमेंट है रॉन्ग। हेलो पूजिता, ओके ओके बेटा, I will take care Pujita. कुछ भी नहीं समझा राहुल को। Pluto, Kajal is from Pluto, very good. So statement 1, statement 2, which of these is correct? Tell me fast. So correct option is both the statements are correct. First statement I have already discussed that troponin, tropomyosin and F-actin forms the structure of actin, and yes, this is given in NCERT, the diagram of myosin head in which there is ATP binding site and there is actin binding site. दिया हुआ है डायग्राम में एनसीईआरटी के, मार्क कर लीजिए जिन्होंने भी गलत किया है स्टेटमेंट को। लीडर बोर्ड पे स्वयंपूर्णा स्टिल ऑन टॉप। सो मुझे लग रहा है आज के हमारे सेशन की विनर होने वाली है स्वयंपूर्णा। दो सूर्यकांत ने दिया है फास्टेस्ट रिप्लाई। ओके, कोई बात नहीं राहुल, कोई बात नहीं। So yes, you are very late बेटा। <laughs> This is the last question of today's session. Please don't forget to like this session, share करो अपने फ्रेंड्स के साथ में, सब्सक्राइब करो goprep NEET चैनल को अगर आपने अभी तक नहीं किया है तो। ओके, <laughs> अरे Garvit, the fluid present in bony labyrinth is called. Previous year question, neural control and coordination का गलत नहीं करना है किसी को भी। पेरिलिम्फ, एंडोलिम्फ, होलोलिम्फ या जक्स्टालिम्फ, तो कौन सा, अ, जो है फ्लूइड प्रेजेंट होता है in bony labyrinth? This is a question of year. Okay, जल्दी बताओ क्या है सही आंसर। ए बी सी और डी एनसीईआरटी में भी दिया हुआ है। The correct option is perilymph. So bony labyrinth के अंदर, अ, जो है, लेट्स सी कौन है हमारे आज के सेशन का विनर। सो आज के हमारे सेशन के विनर है स्वयं पूर्णा।
Very good Swayampurna. So she is the winner of our today's session. Very good, congratulations. Suryakant है सेकंड पोजीशन पे, then there is Shubhasmita, Hardy, Arijit, Nikhil, Ruchir, Tarun, Riya and Ahnaf. So ये सारे हैं हमारे टॉप टेन बच्चे। So really really impress Swayampurna, very good. तो इसी तरह से आप सभी भी आ सकते हो हमारे Menti Quiz में टॉप पर। So don't forget to join my session from Tuesday to Saturday 4 P M onwards, चार पी एम से होगा मेरा सेशन। ओके, बीच बीच में जो है मैं मेंटी क्विजेस भी लेती हूँ, मोस्टली थर्सडे और सैटरडे को होता है मेरा मेंटी क्विज, एंड बाकी के डेज हम रिवाइज करते हैं क्लास 11th का syllabus together with flow charts, together with previous questions and everything. Okay, so that was it for today, that was it. Yes, बिल्कुल स्वयंपूर्णा, मेरी ब्लेसिंग्स आप सभी बच्चों के साथ में है। खूब मेहनत करो, ओके, खूब मेहनत करो एंड डेफिनेटली आप जो है जल्दी जल्दी डॉक्टर बन जाओगे। Okay, so thank you everyone, I've enjoyed this session with you all. Hope you all have also enjoyed the session. 18th Sushaila, very good beta. 22nd, 36th, okay, कोई बात नहीं बेटा, कोई बात नहीं कविता, नेक्स्ट टाइम आप भी आ सकते हो लीडर बोर्ड में। अनुराग 16th, 36th प्रकाश, कोई बात नहीं बेटा। 14th Abhinav, so very good. So, uh, मिलेंगे ट्यूसडे को चार बजे। Don't forget to join my session. Bye bye, take care everybody. Garvit नहीं, डोंट चेंज योर फील्ड, वही करो जिसमें आपको सबसे ज्यादा इंटरेस्ट है। Okay, so bye bye, see you on Tuesday, take care everybody.